नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Kunal technical solution में। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूं कि आप जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो जो है आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी है, इतनी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। ये वाली वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वीडियो होने वाली है। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि देख सकते हैं मेरा डेस्कटॉप बिल्कुल खाली हुआ हुआ है, इसके ऊपर कोई भी डेटा मुझे शो नहीं हो रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने इतना सारा डेटा इस लैपटॉप में सेव किया था, सारा का सारा मैंने सिर्फ एक क्लिक किया और उड़ गया। मतलब मैंने इतनी मेहनत करी थी, मेरी एक्सेल की फाइल्स थी, वर्ड की फाइल्स थी, मेरे सारे सॉफ्टवेयर थे, सारे के सारे गायब हो गए एकदम से। दोस्तों सेम ऐसी ही जो प्रॉब्लम अभी मेरे लैपटॉप में है ना, एक दिन मेरे कज़न के लैपटॉप में ये वाली दिक्कत आई थी। तो वो मेरे पास भाग कर आया तो उसने मुझे कहा कि मेरे भाई मेरे तो इतना सारा स्कूल का डेटा इसके अंदर पड़ा हुआ है, वर्ड की फाइल, एक्सेल की फाइल और मेरी इतनी सारी वीडियोस उस, उसके ऊपर पड़ी हुई थी, सब के सब एक क्लिक में उड़ गई। अब मैं क्या करूं? तो भाई मैंने उसको पता है क्या कहा, मैंने कहा देख भाई अगर तू मुझे मिठाई खिलाएगा और मेरा चैनल को सब्सक्राइब करेगा तो मैं तेरा ये वाला प्रॉब्लम सिर्फ एक क्लिक में सॉल्व करके दिखाऊंगा। अगर मैंने एक क्लिक में सॉल्व कर दिया तो एक तो तू मेरा चैनल सब्सक्राइब करेगा, दूसरा मुझे मिठाई भी खिलाएगा, ठीक है। तो अगर मैंने आज अपने लैपटॉप का ये वाला डेटा अगर आपको सिर्फ एक क्लिक में वापस लाकर दिखाया तो आप मेरे से वादा कीजिए कि आप मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब भी करेंगे और वीडियो को जो है लाइक भी जरूर करेंगे। तो अभी जो है मैं आपको अपने लैपटॉप स्क्रीन की तरफ लेकर चलूँगा। हाँ, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और वीडियो को जो है एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक करने से जो है मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है वीडियोज़ बनाने के लिए। तो अगर आपकी भी हालत ख़राब हुई हुई है और आपके डेस्कटॉप का डेटा इसी तरह से गायब हो गया है तो अभी मैं आपको बताता हूँ सिर्फ एक क्लिक से आप जो है अपना डेटा किस तरीके से वापस ला सकते हैं। तो चलिए दोस्तों चलते हैं फटाफट से लैपटॉप स्क्रीन की तरफ। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मैं ले आया हूं आपको अपने लैपटॉप स्क्रीन की तरफ। तो खाली खाली सा डेस्कटॉप दिख रहा है आपको। यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या करना होगा, आपको यहाँ पे जो है रिफ्रेश करना होगा, ठीक है। दो बार रिफ्रेश करने के बाद अब आपको क्या करना होगा, देखिए दोस्तों जादू होने वाला है। मैंने सिर्फ एक क्लिक की बात की थी आपसे, ठीक है। रिफ्रेश करने के बाद आपको क्या करना होगा, राइट क्लिक करना होगा। राइट क्लिक करने के बाद व्यू में जाना होगा। व्यू में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपको शो डेस्कटॉप आइकन्स दिख रहा होगा। दोस्तों कभी-कभी काम करते करते हमारा जो है ध्यान नहीं जाता है और हमारे से जो है ये वाली सेटिंग छिड़ जाती है। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं जितना भी हमारा डेटा गायब हुआ था वो जो है हमारा वापस आ गया है। दोस्तों हमसे क्या होता है, कई बार हम काम करते करते इस पर ऐसे क्लिक कर देते हैं, राइट क्लिक किया, व्यू पे गए और शो डेस्कटॉप आइकन्स के ऊपर क्लिक करके यहाँ से जो है टिक हटा देते हैं और हमारा Data जो है एकदम से गायब हो जाता है। तो हमें वापस लाने के लिए सेम वापस राइट क्लिक करना होगा और वापस जो है शो डेस्कटॉप आइकन्स पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों देखा, सिर्फ मैंने एक क्लिक किया और आपका Data जो है वापस आ गया है। तो इस तरीके से आपका कभी भी डेस्कटॉप पे से Data अगर कभी उड़ जाता है तो आप इस तरीके से वापस ला सकते हैं। अब Data वापस आ गया है तो फटाफट से जाओ जाओ सब्सक्राइब मारो, मैं मानने नहीं वाला बिल्कुल भी, ठीक है ना। सब्सक्राइब आपको ज़रूर करना ही पड़ेगा, क्योंकि मैं भी बिल्कुल नहीं माना तो उससे भी मैं सब्सक्राइब करवा के ही माना था। तो फटाफट से जाओ सब्सक्राइब मारो और बेल आइकन पे क्लिक कर डालो, ठोक डालो। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से बताइएगा। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा अभी मैंने कितने ही आसान तरीके से सिर्फ एक क्लिक करके आपका जो गायब हुआ हुआ डेस्कटॉप पे Data था उसको जो है मैं वापस ले आया। अब देख रहे हैं मेरा डेस्कटॉप कितना हरा भरा सा दिख रहा है, पहले बिल्कुल खाली हो गया था। तो दोस्तों इस तरीके से अगर आपका कभी भी डेस्कटॉप पे से जितना भी Data है अगर वो गायब हो जाता है तो आप इस तरीके से वापस ला सकते हैं। सिर्फ एक छोटी सी सेटिंग है, सेटिंग बोले या एक क्लिक बोले, जो आपकी मर्जी है आप बोल सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों हमारे चैनल पे जो है laptop computer LCD LED repairing, computer laptop secret and tricks से रिलेटेड वीडियोस आती रहती है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और वीडियो को जो है एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा। और दोस्तों आप जो है मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, Instagram का लिंक जो है मैंने नीचे दे दिया है, तो आप जो है इस पर जाके मुझे सर्च करके Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए।